19 नवंबर 2023 की तारीख हर क्रिकेट प्रेमी को याद होगी, क्योंकि ये तारीख नासूर की तरह हर खिलाड़ी को तो चुभती है, साथ ही साथ फैंस को भी दुख देती है। 19 नवंबर 2023 का वो दिन था, रविवार था, और उस दिन जब इंडिया ऑस्ट्रेलिया का फाइनल हुआ था, इंडिया हार गई थी। उसका दुख हर खिलाड़ी को है। रोहित शर्मा कई बार कह चुके हैं कि उन्हें इस चीज़ का दुख है। अब KL Rahul ने जो कहा वो काफ़ी चौंकाने वाला है। दरअसल KL Rahul रविचंद्रन अश्विन को एक इंटरव्यू दे रहे थे अश्विन के यूट्यूब चैनल पर, जहां उनसे जब पूछा गया कि एक रिग्रेट आपकी लाइफ का क्या रहेगा, तो राहुल कहते हैं कि सबसे बड़ा रिग्रेट मेरे लाइफ का रहेगा कि हम विश्व कप नहीं जीत पाए, और दूसरा रिग्रेट मेरे खुद के अंदर का है, वो ये कि जब Mitchell Starc उस वक्त गेंदबाजी कर रहे थे और ऑस्ट्रेलिया के जो भी गेंदबाज उस वक्त गेंदबाजी कर रहे थे उन्हें मुझे Take down करना था, यानी कि थोड़े से शॉट्स खेलने थे, कुछ बड़े और ग्लोरियस शॉट्स खेलते ताकि विपक्षी टीम प्रेशर में आती। आ, जरूर Starc अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे, रिवर्स मिल रहा था, खेलना टफ था, पर अगर मैं Starc को Take down करता तो शायद कुछ हो सकता था और वो निक भी नहीं लगती, क्योंकि डिफेंस करते हुए मैं आउट हुआ था, Starc को मैंने अपना विकेट दिया, तो हो सकता था कि वहां से अगर मैं लास्ट तक बैटिंग करता तो 30-40 रन एक्स्ट्रा जुड़ जाते, जो कि शायद मैच जिता सकते थे, या फिर ये होता कि जो विश्व कप था वो हमारे हाथों में होता। यानी कि राहुल को ये बात का रिग्रेट है कि भाई कोहली और उन्होंने जो जितना डिफेंसिव खेला था, एक भी बाउंड्रीज नहीं आई थी मिडिल ओवर्स में काफी देर तक, वहां पर अगर कुछ चीजें बदलती, थोड़ा सा अग्रेसिव अप्रोच पर जाते तो शायद ये आंकड़ा बदल जाता। आपको क्या लगता है कि मिडिल ऑर्डर्स में इंडिया को थोड़ा सा और अग्रेसिव खेलना था या नहीं, हमें कमेंट करके बताइए। तब तक के लिए देखते रहिए Oneindia Hindi.